हाई दोस्तों कैसे हैं आप मेरे पास आठ एक आइडिया है और देश के लिए लाज भी है जो लोग भी I mean NRC, CA से डरते हैं उनको लगता है कि हमारे बाप दादा उन्हें हमारे लिए सर्टिफिकेट नहीं रखा है उन्हें डर लगता है तो आप छिंता क्यों करते हो मैं हाँ अगर आप इस देशन नहीं जाना चाहते हो या आपके पास कोई पुराने कागज़त नहीं है तो चिंता करने की जरूत नहीं है आप सब लोग रहो हिंदुस्तान में एक लंबा ऐसा बैंक का लोन ले लो बस बैंक पूरा सबित कर देगी कि आप हिंदुस्तानी हो चि और सबसे ज़ादा दुख की बात यह है कि हमारी एक्ट्रेस जो मेरी फेवरेट एक्ट्रेस भी है जिसे मैं बहुत प्यार करती उदी पिका को इस देश ने उसे प्यार दिया शोहरत दी भारत ने क्या-क्या नहीं दिया फिल्म इंडस्ट्री में लेकिन उन्हों ने उन ल को चाहते हो भारत की माता है कोई अपनी मा के टुक्ड़े करता है क्या को सको हम कि मा की अरब भारत के विल्म के तो क्यों करते हो जो और वो लोग दिपिका एक बहुत सूल जी हुई अभी नीत्री है वो अपने फिल्म के लिए फिल्म के प्रमोशन के लिए वहां गई थी दोस्तों आज मैं बहुत दुखे और सैड हूँ बहुत जादा मुझे दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि चंद देश के विरोधी लोग हमारे देश को बाट मोधी जी ने नागरित्ता कानून को लाके देश का सर उचा किया है मोधी जी देश के लिए कितना काम कर रहे हैं मुझे गर्व है हमारे मोधी जी पर हमारे प्राइम मिनिस्टर पर के बहुत अच्छा कानून ला रहे हैं मैं आप सबसे ये कहना चाहती हूँ कि कुछ गैर कानूनी तरीके से कुछ लोग अगर दूसरे देशों में घुश जाते हैं तो उनको कड़ी से कड़ी सजा होती है लेकिन ऐसे ही गैर कानूनी लोग हमारे देश में घुश के बैठे हुए हैं अगर उनके लिए कोई कानून निकाला जा रहा है या गैर कानूनी लोगों को निकाला जा रहा है तो इसमें मोदी जी क्या गलत कर रहे हैं आप बताएए अगर हम घर में रहते हैं अगर हमारे घर में कोई घुश जाए तो क्या हम उनको हमारे घर में रहने देंगे उनको ये कहेंगे कि हम आपको जानते नहीं पैचानते नहीं और आप हमारे घर में रो हमारे मोधी जी सही काम कर रहे हैं कानून लाकर और सबसे ज़ और भारत ने क्या-क्या नहीं दिया फिल्म इंडस्ट्री में। लेकिन उन्हों ने उन लोगों को सपोर्ट किया जो भारत के टुकडे टुकडे करना चाहते हैं। जेन्यू के लोगों को, छात्रों को, क्यों, आप लोग भारत के टुकडे क्यों करना चाते हो, भारत आपकी माता है, कोई अपनी मा के टुकडे करता है क्या, कोई हमारी मा के टुकडे करता है क्या, और आप भारत के टुकडे क्यों करना चाते हो, क्या कोई मीठाय का टुकड करना चाहते हो भारत के टुकड़े क्या हम लोग ऐसे मूद देखते रहेंगे और आपस मंदर छातरों को पता ने कोई हमारी देश के विरोधिये वो मार रहे हैं छातरों को और वो लोग दिपिका एक बहुत सूलजी हुए अभी नीत्री है वो अपने फिल्म के लिए फिल्म पहुए नहीं लगाते हैं या सुनने से पहले हमारे कान क्यों नहीं फढ़ गया है भारत को कोई अलग नहीं कर सकता हमारे भारत की टुकडे करना चाहेगा उनके खुद की टुकडे हो जाएंगे इश्वर पर मिश्वर उन्हें माफ नहीं करेगा जिस देश में तुम खाते हो जिस देश का नमक खाया जिस देश में पैदा हुए उसके टुकडे करना चाहते हो नहीं हम देश के नागरी की ये बरदाश न हमेशा मैं आपके साथ हूं हमेशा मेरा नाम रिशाल दर्लानी है मैंने अभी अभी पड़ा कि इंडिया की जीडीपी फोकास 2019-20 के लिए 5% पे आगी है पिछले साल यह 6.8% पे थी मैंने यह भी पड़ा कि इंडिया की टैक्स कलेक्शन धाई लाख करोड रुपे कम हुई है यह ने की खर्च करने के लिए गवर्मन के पास करीबंद दो लाख करोड रुपे कम हुई है यह ने की लिकुडिटी कम यह ने की बिजनस कम यह ने की जॉब्स कम है अगि मैं आपको यह सब इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आपको सोचना ज़री है कि इस वक्त जो सी एए न रसी का जब अगया है यह क्यों हो रहा है नियत्ते प्रोटेस्टर्स पे नियत्ते स्टूडन्स पे हमले क्यों हो रहे हैं कौन आपको गुम्रा कर रहे हैं सच्ची मुद्दों से और क्यों सोचिए कुछ लोग ऐसे हैं जिनको देश चलाना आए ना आए जलाना ज़रूर आता है मैं इस वक्त हिंदोस्तान में नहीं हूँ इसलिए मुझे बहुत अफसोस है कि मैं जाती तोर पर जो आज डिमेंस्टरेशन और प्रोटेस्ट हो रहे हैं CAA और NRC के खिलाफ मैं उनमें जाती तोर पे शामिल नहीं हो पा रही हूँ लेकिन मैं पूरी तरह से आप लोगों के साथ हूँ और मैं यह इलतिजा करती हूँ कि आप जादा से जादा ताइदाद में इस मुहीम को आगे बढ़ाएं लेकिन बिना किसी हिंसा के यह बहुत जरूरी है मैं अपनी बात खत्म कट्यों कैफी आजमी के एक शेर से आज की रात बहुत कर्म हवा चलती है आज की रात न फुटपात पे नींद आएगी सब उठो मैं भी उठो तुम भी उठो तुम भी उठो कोई खिड़की इसी दीवार में खुल जाएगी जावी दफ्तर के दोशेर जो मुझ को जिन्दा जला रहे हैं वो बेख़बर हैं कि मेरी जंजीर थीरे थीरे पिगल रही है मैं पत्ल तो हो गया तुम्हारी गली में लेकिन मेरे लहू से तुम्हारी दीवार गल रही है मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारी आवास को दबाने के बजाए सरकार हमारी आवास को सुनेगी आज के लोग जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं मैं पूरी तरह से आपके साथ हूँ और अफसोस हूँ कि जाती तोर पे वहाँ नहीं हो सकी क्यूंकि मैं इस वक्त हिंदुस्तान में नहीं हूँ लेकिन मैं अपील करती हूँ कि किसी तरह की हिंसा नहों हाई मेरा नाम विशाल दर्लानी है मैंने अभी अभी पढ़ा कि इंडिया की जीडीपी फोकास 2019-20 के लिए 5% पे आ गई है पिछले साल यह 6.8% पे थी मैंने यह भी बढ़ा कि इंडिया की टैक्स कलेक्शन धाई लाख करोड रुपे कम हुए इस बार याने की खर्च करने के गर्वर्मन के पास करीबन दो लाख करोड रुपे कम हुए याने की लिकुडिटी कम याने की बिजनस कम याने की जॉब्स कम मैं आपको यह सब इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आपको सोचना ज़रूरी है कि इस वक्त जो सी ए ए नर्सी का जो बवाल पहला है यह क्यों हो रहा है निहते प्रोटेस्टर्स पे निहते स्टूडंस पे हमले क्यों हो रहे हैं कौन आपको गुमरा कर रहे हैं सच्ची कुछ लोग ऐसे हैं जिनको देश चलाना आए ना आए जलाना जरूरर आता है फ्ट्र चाच टिछूप आपक्राट ड्ट्ट आताट पीन्ताट अटल भंोंस प्तू जू हHHल ऑगल में ऐसे हैं ज सूटिग अ सुमों क्यों ए औरू ऑर्वसी घ क्योंर कि रहां कंग नग्से संट तर these 12G to the north gate 12GM again has large numbers as you can there is media presence that it is vary police presence there, but Delhi police is not going inside campus and not controlling the situation가요 please as citizens cohort to large numbers in front of the main gate and and these are you know Dadi boys correct is the police to Act I mean don't try to stop this responders वेलोग है। और अविपले पूले सी नहीं टे लिए एट बाइट अनयोंगियांगिया हूए इस जा बेन प्रीमें प्रीमेंग से अग गाता है है। टिए देश विट लिए पहले से जाएंगिया प्रीमेंगेंग वेल्श फाट लिए्ट ऑबग एट आदर निवले मेरी यपील जमी औरahhा ट्कैनलियव में वेया ज़त लुए निम्र शेंया पोसिब त disputes जिस अधरा," जिसके अंदर प्रेमिलिटर्य जो भाइब झालِ आप लोग बिल्स आरा है region eyeball के और डिन्वाटप कर दोए लौग पहुंचिया के लग है यह लोग अभी जेनियू के हमला कर रहे हैं जैसे लोग महा गैदर होंगे यह लोग उसके बाद शाहिन बाग पर भी हमला करेंगे क्योंकि वो एक सिंबल बन गया है यह उसको खत्म करना चाहते हैं ये लोग गुंड़ाई पे उत्रे वे हैं पर जादा जादा लोग अगर पहुंचेंगे ये लोग कुछ नहीं कर सकते हैं आप लोग प्लीज जो है जो भी कर रहे हैं उस काम को अभी छोड़िए और प्लीज जादा सजादा लोग गयादर हुए शाहीन बागत पे जामिया और ओकला के लोग खास्तोर पर उसके आसपास के लोग और बागी लोग जितने हैं वो लोग प्लीज जेनियू के दरवाजे के सामने पहुंचिए ये ये लोग हराद्मी के घर में गुच रहे हैं इसको रोकना ज़रूरी है इन लोग के प्लान को समझ के आगे बढ़ना ज़रूरी है प्लीज ज़ादा ज़ादा लोग शाहिन कि और आगिया है और ऐसा माना जा रहहा है कि वह दोब ऑछेनल के उबान के अंदर भूज में और हर जगह पे नेट के सामने जूनका जादा लोग पॉंचिये रहा पे पोलस खड़ी है कि push नहीं कर रहे हैं वह बलकि बाहर के लोगों को अंदर जाने से रोक रहे हैं ताकि वो लोग इस इस भुन्ड़ाई को रोक न पाएं आप लोगों को बस मैं इतना ही बोलूंगा अगर आप लोग रहा है आप अपने घर में सेफ आप अपने घर में सेफ नहीं है यह लोग